तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, खम्मा घणी, राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है ट्वेंटी फर्स्ट मई और ट्वेंटी फर्स्ट मई के करंट अफेयर लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। तो हमारा पहला वीडियो जो आता है आज छः बजे से थोड़ा लेट हो गया था, एक्चुअली दिमाग से निकल गया, मैं टाइमर लगाना ही भूल गई और फिर बाद में जब आप लोगों के कमेंट आए कि वीडियो नहीं आया तो मुझे याद आया। तो सॉरी दोस्तों, कल से छः बजे मिल जाएगा और दूसरा वीडियो ये जो होता है ये शाम पाँच बजे आपको मिल जाएगा। तो एक मॉर्निंग सिक्स ए एम और एक फाइव पी एम, दो वीडियो आपको डेली इसी टाइम पे मिलेंगे। बाय the way कभी डिस्टर्बेंस ना हो, बाकी रेगुलर इसी टाइम पे दोनों वीडियो आएंगे। और अगर मुझे कोई और वीडियो ऐड करना होगा तो वो बीच में किसी भी टाइम आपके लिए आ सकता है। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स। तो दोस्तों प्रोफेसर विनय जैन कौन हैं? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बट राजस्थान से रिलेटेड पर्सनैलिटी थे दोस्तों। तो मुझे लगा राजस्थान, क्योंकि हमारे लिए राजस्थान बहुत इंपॉर्टेंट है। राजस्थान की छोटी से लेकर बड़ी न्यूज़ इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों, क्योंकि आरपीएससी में ज़्यादातर दोस्तों राजस्थान से ही करंट अफेयर पूछे जाते हैं, इंडिया और वर्ल्ड से भी पूछे जाते हैं, बट राजस्थान से सबसे ज़्यादा जोर उनका राजस्थान पर ही होता है, है ना। तो इसलिए राजस्थान की तो कोई भी न्यूज़ जो भी पेपर में आए हमें छोड़नी है ही नहीं, है ना। तो इसलिए राजस्थान की न्यूज़ देख लेते हैं। तो प्रोफेसर विनय जैन भी दोस्तों राजस्थान से ही संबंधित हैं। ये डीआरडीओ के द्वारा कोविड नाइन्टीन हेतु विकसित की गई दवा टू डी जी के निर्माण में राजस्थान के चूरू के लाडनू के प्रोफेसर विनय जैन का भी योगदान है। <clears throat> दोस्तों हमने थोड़े दिन पहले एक दवाई का नाम पढ़ा था टू डी जी। तो मैंने कहा था कि हमारे जो, हमारा जो औषधि मंत्रालय है, मतलब कि drug controller general of India, है ना, तो उसने drug controller general of India यही हमारी दवाओं को मंजूरी देता है। तो इसने अभी मंजूरी दी है एक नई दवा को, ये शरीर में ऑक्सीजन लेवल को जो बढ़ाने में मदद करेगी और जो गंभीर कोरोना से मरीज जो ग्रसित हो जाते हैं उनको ठीक ठाक करने का काम करेगी। ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं तो तो काम नहीं आएगी, लेकिन अगर किसी को कोरोना हुआ है तो वो उसको गंभीरता पर ले जाने में रोकने का काम यह दवाई करेगी। तो इस दवाई का नाम था दोस्तों टू डी जी। तो इसमें और भी कई सारे लोगों का निर्माण में योगदान है, बट इसमें हमारे जो राजस्थान के एक प्रोफेसर हैं चूरू के लाडनू शहर के विनय जैन, इनका भी बहुत सारा योगदान है। तो अगर हमसे बाय बाय the way आप चूरू से बिलोंग करते हो, लाडनू से बिलोंग करते हो, तो अगर आपसे यही पूछ लिया जाए कि भाई आपके लाडनू के कोई फेमस पर्सनैलिटी जिनका कोरोना की दवा बनाने में बड़ा योगदान है तो वो कौन से हैं, या फिर हमसे हो सकता है मे बी प्री में क्वेश्चन आ जाए विनय जैन निम्न में से किससे संबंधित है, है ना। तो इसलिए मैंने एक क्वेश्चन डाल दिया। और आप में से एक बच्चे का कमेंट आया था कि मैडम इंटरव्यू के लिए हमारा इंटरव्यू तो अलग से प्लीज़ करंट अफेयर्स, तो इंटरव्यू के लिए अलग से करंट अफेयर्स नहीं होंगे। मेरे जो दोनों वीडियो मैं बार बार आपको बोलती हूँ, इंटरव्यू, मेंस और प्री तीनों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं आपको एक क्वेश्चन बताती हूँ उसका तीनों तरह से डिस्कशन करती हूँ कि मेंस में ये इस तरह से पूछा जा सकता है, प्री में इस तरह से पूछा जा सकता है और इंटरव्यू में इस तरह से पूछा जा सकता है, है ना।
तो जो मैं करंट अफेयर्स पढ़ा रही हूँ, दोनों जो वीडियोस होते हैं वो इंटरव्यू के लिए भी उतने ही ज़रूरी हैं जितने मेंस के लिए ज़रूरी हैं और प्री के लिए ज़रूरी है। और ख़ासकर मैं हर क्वेश्चन में बता देती हूँ इंटरव्यू में इस तरह से पूछ सकते हैं इस पर, है ना। तो आप अगर ये भी फॉलो करोगे तो भी आपको इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। और अगर फिर भी थोड़ी कमी लगती है तो एक बार इंटरव्यू शुरू होने दीजिए और तब देखते हैं कि अगर और ज़रूरत लगेगी तो फिर मैं वो सारे क्वेश्चंस तो आपके लिए नहीं आऊँगी कि इंटरव्यू में क्या पूछा जा रहा है ना। फिर भी और कुछ ज़रूरत लगेगी, कुछ डिफरेंट क्वेश्चन पुट हो रहे होंगे तो हम और उस पर काम कर लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया कि लाडनू जी, लाडनू नहीं, सॉरी, विनय जैन का इसमें योगदान रहा है। अब मार्च 2020 में उन्होंने दोस्तों एक अपना शोध पत्र प्रकाशित किया था, उसमें टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज, इस दवाई का पूरा नाम, टू डी जी का पूरा नाम है टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज को कैंसर उपचार की दवा के रूप में उन्होंने अपने शोध पत्र में बताया था। और इसी वास्तव में दोस्तों ये दवा जो है, सॉरी, ये दवा जो है ये कैंसर के निर्माण के लिए ही बनाई गई है वास्तव में तो, है ना।